पर बात यहाँ पे यह कि आप सिलेक्टिव जो सवाल उठाते हैं, आप रियल हादसों पे सवाल उठाते हैं, पर जब ऐसे इंसिडेंट आते हैं तो आपके मुंह में क्यों दही जम जाता है? और ये बात करना कि इसमें भी राजनीति की भाजपा कर रही है, ये मुझे नहीं लगता कि इस प्रकार की ओछी राजनीति हमको करने की जरूरत है किसी को। ये देश की बात है, पर सवाल है, विपक्ष का काम है सवाल उठाना।
वो पत्थर गिर के हमारे डब्बे पे आया, हमारे कंपार्टमेंट का कांच टूट गया।
वारिस भी कोई भी विपक्ष हो, आप सवाल उठाइए, पर हर चीज पर सवाल उठाइए, सिलेक्टिव सवाल मत उठाइए कि जहां पे आपकी राजनीति को सूट होता हो वहां पे आप सवाल नहीं उठाएंगे, जहां आपकी राजनीति को सूट नहीं होता है वहां पे आप सवाल उठाएंगे।
पूरे ट्रेन में 40 कंपार्टमेंट थे, वहां पे पत्थर नहीं गिरा। क्या इन्वेस्टिगेशन किया आपने बताइए? अरे असद ओवैसी साहब थे साथ में ट्रेवल कर रहे हैं, हमारे बाजू में कांच टूट गया। आप इन्वेस्टिगेशन करो कौन कर रहा है ये सारी चीजें।
पूरे देश में हिंदू मुसलमान मत करिए ना।
रेल घटनाएं आम दिन हो रही है, अब इस तरह का कोई भी जो रख रहा है ट्रैक के ऊपर ये गलत है, नहीं होना चाहिए, मगर सरकार की जवाबदारी बनती है सीसीटीवी कैमरे लगाए और वहां पे प्रॉपर से प्रोटेक्शन करे। अब बीच में भी एक दिन ऐसा एक फोटो आया, राइट विंगर्स ने चलाया कि कुछ भारत में लड़के पठानी सूट वूट पहने हुए हैं जो ट्रेन के ऊपर ये लग रहा है भारत का दिखाया। फैक्ट चेकर उन्होंने चेक किया तो पता है किया कि भारत का है नहीं बाहर का है। तो काफी लोग तो इस तरह की अफवाहें भी फैला रहे हैं। अब ट्रेन पे पथराव होना मेरा तो आपके पास लाइव एग्जाम्पल है। पिछला अभी साल डेढ़ साल हुआ गुजरात का जब विधानसभा का चुनाव था, आपने भी दिखाया था अपने चैनल पे, मैं असद ओवैसी साहब हम सब जा रहे थे वंदे भारत के अंदर, अचानक से एक पत्थर आके वहीं पर गिरा जहां पे हम लोग बैठे हुए थे, वहीं का कांच टूट गया जो कंपार्टमेंट में हम थे। बाद में पता चला पुलिस ने रिपोर्ट दिया रेलवे ने कि वहां पे सामने काम चल रहा था तो पत्थर उड़ के आया। अब पत्थर उड़ के आया, उसको तीस डब्बे नहीं दिखे, सिर्फ वही दिखा जहां पे मैं और असद ओवैसी साहब बैठे थे। तो ये भी सरकार का फेलियर है, सरकार ने क्या इंक्वायरी किया उसके बारे में, आपके चैनल ने तो पूरा दिखाया था उसको। तो सरकार को खुद के अंदर झांकना चाहिए पहले कि खुद कहां फेल हो रही है, उसके बाद दूसरे को डालना चाहिए। अब गिरिराज सिंह मंत्री है, उनको इस तरह का बयानबाजी करना कि गोधरा टू हो सकता है, तो मैं पूछना चाहूंगा तुम्हारा इंटेलिजेंस क्या कर रहा है, सरकार क्या कर रही है, प्रिकॉशनरी मेजर क्यों नहीं लेते, क्या होने के बाद में सरकार जागेगी क्या? अब आप सवाल करते हो विपक्ष के, जबकि सवाल करना चाहिए आपको मोदी से कि बताइए आपने क्या प्रिकॉशनरी स्टेप्स लिया कि इस तरह की घटनाएं देश में ना हो, इस तरह से रोकने के लिए आपने कोई तो स्टेप लिया होगा ना, मगर नहीं चुनाव है।
रोहन गुप्ता, रोहन गुप्ता जवाब दें, रोहन गुप्ता जवाब दें।
नहीं नाविका जी दस सेकंड, दस सेकंड, दस सेकंड जवाब, दस सेकंड मैंने कंप्लीट नहीं किया बात,
देखिए, मैं दोनों के जवाब दे दूंगा। जो समाजवादी पार्टी
अच्छा, दस सेकंड,
मैं खामोशी
के
दस सेकंड Waris Pathan को और चाहिए।
के साथ सुन रहा था। सुनिए रोहन भाई बात सुनिए, उसके बाद जवाब दीजिए। दस सेकंड, दस सेकंड। नाविका जी सुनिए, सुनिए रोहन भाई सुनिए, क्या हो रहा है मालूम है, देश में चुनाव आ रहे हैं काफी जगहों के ऊपर, महाराष्ट्र में भी चुनाव, और चुनाव के पहले bjp कुछ ना कुछ कराना चाहती है, मैं आपके माध्यम से बोलना चाहूंगा।
क्या बोल
महाराष्ट्र में तो हम देख रहे हैं आए दिन आके रामगिरी जैसे भाषण दे रहे, हमारे हुजूर की शान में गुस्ताखी कर दिए, एफआईआर हुआ तो उनको अरेस्ट नहीं किया, कुछ नीतीश राणे जैसे लोग आके मस्जिदों में घुस के मार देगी धमकियां दे रहे हैं हमको, कुछ नहीं कर रहे।
क्या बोल रहे हैं?
तो मतलब ये चुनाव के पहले का जो bjp की तैयारी है पूरी तरह उसमें लग गई है bjp. अभी आपको इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए सारी चीज का, किसी ने कहा nia का इन्वेस्टिगेशन करो, कौन ऐसा ट्रेन के ऊपर रख रहा है, बिल्कुल होना चाहिए, सारी चीजों का इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए।
मुद्दा है, मुद्दा है रेलवे का। आप चले गए, आप चले गए कि आप कैसे टारगेट हो रहे हैं, मस्जिदें कैसी टारगेट हो रही हैं।
गिरिराज की बात का भी इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, कहां से लाया है वो। मुद्दा देश की सिक्योरिटी का है, मुद्दा देश की इंटरनल सिक्योरिटी का है।
चुनाव तो आपको भी लड़ना है महाराष्ट्र में, ये क्यों नहीं? मैं जानना चाहती हूं आपसे, ये क्यों नहीं माना जाए कि आप पोलराइज करने की कोशिश कर रहे हैं? रोहन गुप्ता जवाब दीजिए Waris Pathan.
देखिए, बड़े दुख की बात है कि आज डिबेट कहां पे हो रही है और कहां पे लेके जा रहे हैं। मैंने पहले ही कहा, जो सरकार है उसकी जिम्मेदारी है। आंकड़ों की बात करें तो एक तिहाई तो एक्सीडेंट कम हुए, जो लोगों की मृत्यु है वो आधे हो चुके हैं। जो रेलवे सेफ्टी पे बजट है आठ लाख करोड़, आज यूपीए ने एक लाख करोड़ खर्च किया था, जो bjp है उसने आठ लाख से ज्यादा करोड़ खर्च किया। इसका मतलब ये नहीं कि उनकी जिम्मेदारी नहीं, कहीं पे भी मैंने ये चीज नहीं कही। पर बात यहाँ पे ये कि आप सिलेक्टिव जो सवाल उठाते हैं, आप रेल हादसों पे सवाल उठाते हैं, पर जब ऐसे इंसिडेंट आते हैं तो आपके मुंह में क्यों दही जम जाता है? और ये बात करना कि इसमें भी राजनीति की भाजपा कर रही है, ये मुझे नहीं लगता कि इस प्रकार की ओछी राजनीति हमको करने की जरूरत है किसी को। ये देश की बात है।
वो पत्थर गिर के हमारे डब्बे पे आया, हमारे कंपार्टमेंट का कांच टूट गया।
पर सवाल है, विपक्ष का काम है सवाल उठाना। वारिस भी कोई भी विपक्ष हो, आप सवाल उठाइए, पर हर चीज पर सवाल उठाइए, सिलेक्टिव सवाल मत उठाइए कि जहां पे आपकी राजनीति को सूट होता हो वहां पे आप सवाल नहीं उठाएंगे, जहां आपकी राजनीति को सूट नहीं होता है वहां पे आप सवाल उठाएंगे।
पूरी ट्रेन में 40 कंपार्टमेंट थे, वहां पे पत्थर नहीं गिरा। क्या इन्वेस्टिगेशन किया आपने बताइए। अरे असद ओवैसी साहब के साथ में ट्रेवल कर रहे हैं, हमारे बाजू में कांच टूट गया। आप इन्वेस्टिगेशन करो कौन कर रहा है ये सारी चीजें।
पूरी चीज में हिंदू मुसलमान मत करिए ना, आप हर चीज में victim कार्ड नहीं खेल सकते हैं।
हमारे साथ तो हो चुका है, वंदे भारत में हुआ है।
किसी ने सवाल नहीं उठाया। बात इतनी है कि जब इस प्रकार के इंसिडेंट है तो उस पर आपको बोलना चाहिए।
नहीं नहीं, victim कार्ड मेरे साथ हो चुका है, मैं तो victim हूं।
आप भूल जाइए कि वहां पे हिंदू और मुसलमान है, वो जो भी आदमी ये करता है वो देश का गुनहगार है, किसी भी कौम का हो, किसी भी जाति का हो, आपको बोलना चाहिए, तब आपकी
हम तो ट्रेन में ट्रेवल कर रहे थे और नविका कुमार ने बताया टीवी के ऊपर पूरा पूरी घटना, किस तरह से ट्रेन था जा रहा था, वहां पे पत्थर गिरा, हमारे कंपार्टमेंट का कांच फूट गया,
Victim card,
विश्वसनीयता होगी, तब आपकी
40 compartment में नहीं गिरा वो,
victim card,
विश्वसनीयता होगी। आप सिलेक्टिव बात करेंगे तो
किसने डाला था वो कांच, किसने फोड़ने की
Waris Pathan का
विश्वसनीयता नहीं
कोशिश किया?
victim कार्ड। मैं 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 समझ रही हूं Waris Pathan जी, आपको बाकी लोगों की भी चिंता
अरे हमारे साथ तो, मैं तो victim हूं,
हर बार victim
नहीं है।
मैं तो victim हूं, मेरे
कार्ड, हर बार
आज के आज के साबोटाज conspiracy एंगल पर आपको चिंता नहीं है, आपके साथ क्या हुआ वो बड़ी चिंता है।
साथ तो हो चुका है,
लेकिन मैं गौरव आर्या जी को पूछना चाहूंगी।
है ना।
गौरव आर्या जी, सवाल ये है कि ये सिक्योरिटी लैप्स है, क्योंकि आप जिस तरह से देख रहे हैं, कभी सीमेंट का इतना बड़ा टुकड़ा आ जाता है railway track पे, कभी निकाल दिए जाते हैं पेंड्रोल के जो कनेक्शंस हैं वहां पर, और क, कभी आपने देखा कि रेल, रेलवे लाइन पर कोई ट्रैक्टर चला जाता है, कभी सिलेंडर है, कभी पेट्रोल है।
मुझे तो देश के इंटरनल सिक्योरिटी की चिंता है।
मैं पूछना चाह रही हूं, क्या इसमें आपको एक सिक्योरिटी एंगल से एक आईएसआई या किसी ऐसी टेरर ऑर्गेनाइजेशन का छाप लग रहा है, या इसमें कोई राजनीतिक कनेक्शन भी है, क्योंकि यहां ट्रोल आर्मी चलती है और वहां पर हादसे सामने आते हैं?
नविका, पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद अपने शो में बुलाने के लिए। मैं ये कहना चाहूँगा कि आ, मैं अक्सर ये कहता हूँ कि किले के दरवाजे हर समय अंदर से खुलते हैं। ये भारत का इतिहास रहा है हजारों सालों का। किले के दरवाजे हर समय अंदर से खुले हैं। दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा कि यस डेफिनेटली, देखिए ये एक टेररिस्ट हादसा होते होते बच गया, तो मुझे नहीं लगता कि इसमें congress, bjp, समाजवादी पार्टी ये सब करना चाहिए हमें, क्योंकि अगर वहां पे वो वाइट मटेरियल जैसा नाविका जी ने बोला है, अगर वो एक्सप्लोजिव है और अगर वहां पे गैस सिलेंडर लगाया गया है तो मंशा क्लियरली टेररिज्म थी। तो इसमें ना bjp का मामला है, ना congress का मामला है, ना ओवैसी साहब की पार्टी का मामला है, ना समाजवादी का मामला है। तीसरी बात, जब से कंस्ट्रेन करा गया है जम्मू और कश्मीर में टेररिज्म को, तो बाहर वाले हाथ से लगभग बंद हो गए हैं, लगभग बंद हो गए हैं। हमें सुनने को नहीं मिला। जो लास्ट बड़ा वाकया हमें सुनने को मिला था that was Pathankot, जो कि पंजाब में है। उसके बाद बड़ा वाकया बाहर नहीं सुनने को मिला और आजकल छोटे वाकये भी जम्मू और कश्मीर घाटी और साउथ ऑफ पीर पंजाल के बाहर हमें सुनाई नहीं देते। तो क्या पाकिस्तान चुप हो गया? बिल्कुल नहीं। ऐसे हाथ से करेगा क्योंकि इसमें लो इनपुट हाई आउटपुट है, इसमें कॉस्ट एंड कॉन्सिक्वेंसेज नहीं है। कहने का यह मतलब है कि आपने तीन चार लड़कों को पैसे दिए, उनको रेडिकलाइज करा, उनको बोला गैस सिलेंडर लगाओ, ये लगा दो, ये केमिकल लगाओ, ट्रेन उड़ जाएगी। और ये पहली बार नहीं हो रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि अगर ट्रेन का एक्सीडेंट होता है ड्राइवर की लापरवाही से या सिक्योरिटी के मामले से, तो जरूर सरकार को क्रिटिसाइज करना चाहिए। और सरकार का, सरकार क्यों सत्ता में बैठी है इन चीजों को।
बिल्कुल सरकार क्रिटिसाइज आज भी होगी कि सरकार का इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट फेल हुआ है, ये तो आप मानेंगे कि नहीं मानेंगे गौरव जी?
भदौरिया साहब, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है भदौरिया साहब, आप मेरी बात सुन लें।